हुआ हैं बेरी बेलकम बैक टू माइ यूटू चैनल फैशन वंद्रावित्रिया एक बाद फिर से आप सबी का स्वागत हैं आपके पनी चैनल फैशन वंद्रावित्रिया में तो आज का यह जो वीडियो है वो नोगों के लिए है जो फैशन की दुनिया में आना चाहते हैं अपनी अलग एक पहचान बनाना चाहते हैं तो हाँ ये वीडियो में लेकर आई हूं सिर्फ और सिर्फ आप लोग के लिए जो लोग मुझे जानते हैं उन्हें पता है कि मैं एक फैशन डिजाइनर हूं तो आप लोग मुझे बहुत तरह से कोस्टन करते रहते हैं तो सारी कुस्टन का अंसर मैं आपको देने वाली हूं इस वीडियो में और उसके साथ ही मैं एक अनॉसमेंट भी कर रही हूं कि मैं अपने इस चैनल पर स्टार्ट करने जा रही हूं चैनल फैशन डिजाइनिंग कोर्स की एक सीरीज मैं आप लोगों के लिए लेकर आने बाली हूं बहुत ही अच्छे और हैल्फुल वीडियो जो आपके लिए बहुत ही हैल्फुल होने वाले हैं अगर आप फैशन की दुनिया में कदम रखने वाले हैं तो आज करें जो वीडियो है उस वीडियो में बताना चाहूंगी कि जैसे आप लोग पूस्ते हैं कि फैशन डिजाइनिंग का कोर्स कब करें कहां से करें तो एसा कुछ नहीं है आप इंटर के बाद भी वियडियो ओ से करो सकते हैं अ और आज कल जो उनलाइन आपको फैशन डिजाइनिंग का कोर्स कर आरहे हैं उसके साथ ही आपको सर्टिफिकेट भी थालसा है छोडर 7 QB लिए शक्bonी देरें नहीं तो हां अगर घर से रही पढ़ना चाहते है तो बिल्कुल आप कर सकते हैं और इसके साथ अपका question होता है क्या subject होते हैं कैसे work करते हैं fashion design in में तो इसमें तो इसमें नीहराबॉत बताने वाली हूँ इस अब जगेक्ट के बारे में तो जो सबसे पहले subject होता है fashion designing में वह है element of designing element of designing में आप सीखते हैं सबसे पहले आपको line सिखाई जाते हैं like a pre hand lines बनाते हैं straight line, zigzag line, curvy line इस तरही कि आपको line इसके साथ ही आपको फिगर ड्रॉइंग, फिरी हैंड फिगर और टैक्सचर इन सब की बेसिक जो नॉलेज है वो डिजाइनिंग आपको मिल जाती है जिससे आपका हैंड जो है वो प्रॉपरली वर्क करने लगे इसमें आपको शेडिंग भी पैंसल सेडिंग डिफरेंट डि स्केचिंग जो वन ऑफ दा मोस्ट इंपोर्टेंट सब्जेक्ट है किसी भी फैशन डिजाइनर के लिए अगर आपके माइन में कोई डिजाइन आ रही है और अगर आप उसको पेपर पे अच्छे से उतार दोगे तो आप बैस्ट डिजाइनर हो मेरे साब से क्योंकि अगर तो 1000 स्केचिंग है कि आपका क्लाइन कहीं जाने वाला तो इसलिए एक फैशन डिजाइनर बनने के लिए सबसे बैस्ट इंपोर्टेंट जो चीज है वो है फैशन स्केचिंग में जाओगे तो आपको जो चीज सिखाएंगे वो होते हैं फ्लैट सोते हैं फिगर पोजिशन होती हैं डिफ्रेंट डिफ्रेंट टाइप की फिगर पोजिशन आपको क्रूकी होती है और आपको इसमें कलरिंग भी करनी आने चाहिए इसमें आपको इक स्केचिंग में लाइक सीफोन का अगर आपको टेक्स्टर देना है तो किस तरह से देंगे जॉर्जट का देना है तो कैसे देंगे denim का देना है तो कैसे देंगे different different type की fabric का texture जो है वो आपको sketching के थो इतना fine work करना होता है कि आप उसी के थो अपने customer को दिखा पाएं इसमें आपको embroideries, beads, prints ये भी आपको अपने sketching में बहुत fine तरीके से so करना होता है तो second subject हमारा हो गया fashion illustration and sketching अब बात करते हैं हमारे तीसरे subject की CAD CAD computer edit designing इसमें हम computer पे work करते हैं two software की help से जो हमारा पहला software होता है वो coral draw होता है और second जो हमारा software होता है वो Photoshop होता है करते हैं computer पे work करते हैं तो हमारे लिए plus point यह होता है like हम sketching जब करते हैं तो हमें बहुत सारे pencil, colors, sketching seat बहुत सारी चीज़ों को एकदम फैलाना पड़ता है तब काम होता है लेकिन अगर आप computer में work अच्छा करते हो और अगर आप coral में अगर आप expert हो गए हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा plus point होता है कि आप अपनी design को computer पे design करके उसको 3D effect में अपने customer के सामने present कर सकते हो कि आपको front look ऐसा आएगा, back look ऐसा आएगा, side look ऐसा आएगा और आपमें उसमे color, textures वगेरा, design भी बहुत अच्छे से आप उतार सकते हो जो भी fashion professionalist होते हैं वो इनी software पे आजकल work करते हैं क्योंकि बहुत ही अच्छे से आप अपनी customer को अपनी design जो है वो present कर पाते हो अब हम बात करते हैं हमारी next subject की जो है PMT, pattern making technology जिसमें हम a pattern बनाना सीखते हैं हम हर चीज का एक pattern बनाते हैं तो pattern making में हम pattern बनाना सीखते हैं और किसी भी चीज की design को पहले कपड़े पे कट करने से पहले हम लोग पहले pattern बनाते हैं और फिक उस pattern की help से हम लोग कपड़े पे उसको paste करते हैं और उसकी according कट करके हम अपना dress जो है वो तेयार करते हैं इसके बाद जो हमारा next subject है वो है GMT garment manufacturing technology इसके अंदर हम कपड़े को किस तरह से बनाना है किस तरह से सिलना है like हर तरह की कपड़े से related जो dress को तयार करने के जो भी पूरी start to end process होती उसको हम पढ़ते हैं GMT में हम बहुत सारी knowledge मिलती है कपड़े का right side कौन सा है कपड़े का wrong side कौन सा है हमें hidden stitching कैसे करनी हैं और हमें stitching करते दो कौन-कौन सी सावधानी रखनी है कौन-कौन सी important things हैं जो हमें ध्यान में रखनी है इसमें आपको basic से basic knowledge दी जाती है सिलाई से related तो GMT में एक तरह के garment manufacturing technology होती है इसके बाद हम बात करते है fashion fundamental की तो यह बहुत ही interesting subject होता है इसमें आपको पूरी basic knowledge मिलती है fashion designing की like basic of fashion fashion कप से start हुई किस decade में कैसा fashion था 16S 17S 18S 19S तो मतलब इस तरह के बहुत सारी जो है आप world war first time किस तरह के हम लोग कपड़े पहन रहे थे world war second के बाद बहुत सारी जो fashion से related cycle है और बहुत सारी fashion की जो knowledge हो हम fashion fundamental में पढ़ते हैं कौन सी brands जो है उस ताइम से established है और अभी तक चल रही है कौन सी trends जो है running हो रही है fashion cycle कितने साल में change होगा यह सब सारी knowledge जो है वह fashion fundamental में मिलती है इसके बाद हम बात करते हैं next subject की तो वह होता है हमारा textile one of the most important and interesting subject because इस subject में आप जो है वह कपड़े की सारी कपड़े के बारे में पढ़ते हैं like cotton, polyester, denim, man-made और natural fabrics के बारे में आप पढ़ते हैं कौन से fabric पे किस तरह का work अच्छा लागेगा वह पढ़ते हैं आप Textilic बहुत interesting subject है इसमें आपको पूरी basic knowledge मिलती है फैब्रिक के बारे में कितने types की weaving हैं कितने types की हमारी embroideries, paintings, tie and dye, batik इस सारी knowledge आपको textiles के अंदर मिलती है तो यह बहुत ही broad और बहुत ही important subject होता है एक designer के लिए इसकी बाद जो हमारा next और last subject है वो है fashion merchandising जिसमें आप एक तरह का fashion का market जो है उसकी study करते हैं कि आप अपनी design आपने बना तो ली अब आप उसको लोगों तक पहुचाएंगे कैसे अपनी design जो है वो बेचेंगे किसको और कैसे तो fashion merchandising में हम पूरा fashion का business सीखते हैं कि कैसे हम अपनी design को लोगों तक पहुचाएं मार्केट में क्या running है उसके according हम अपना design रखें ऐसा हम क्या ढटके क्या new design करें जो दूसरों की designs को बीट करें और हमारे design सबसे आंगे आए तो fashion designing में जो हम fashion merchandising पढ़ते हैं वो एक तरह का fashion business ही है fashion business का management है मैं अपने सारे portfolios भी आप लोगों के साथ share करूंगी कि किस तरह से आपको fashion portfolios तयार करने होते हैं during your college days so I hope मेरा ये वीडियो आप लोगों के लिए helpful रहा हो और इसी के साथ मैं अपने वीडियो को end करती हूं अगर मेरा वीडियो आप लोगों के लिए helpful रहा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और वीडियो को लाइक करके जल्दी से उन friends के साथ share कर दीजे जो कि अपने fashion designing के feeling में अपना नाम कमाने चाहते हैं और इंट्रेस्ट रखते हैं और अगर आपको कोई question है तो आप मुझे comment section में आपके पूस्ट सकते हैं मैं आपको reply करूंगी